Left इशारा लगाओ, सेंटर मिरर देखो, शोल्डर। ओके, अब आगे देखो। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी सब लोग? ठीक ठाक हैं। अच्छा जावेद भाई, हमें कैसे पता चलेगा ये टू वे है या वन वे है?
सर जी ये येलो लाइन लगा है ना जो सेंटर में, ये बता रहा है कि ये टू वे है।
हाँ हाँ, शाबाश, वेरी गुड,
अगर वाइट होएगी तो फिर वन वे है।
शाबाश, वेरी गुड। ठीक है, ये कल बताया था आपको, ठीक है, ये मैंने वही चेक करना है आपको याद भी तो है कि नहीं।
जी जी
अच्छा, लेफ्ट जाना है आपको अभी। अच्छा जी, फिर दोबारा बताता हूँ, ये मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है, लेकिन ये बहुत ज़रूरी चीज़ है इसलिए। और मुझे क्वेश्चन भी आया था सर लेफ़्ट और राइट के बारे में बताइएगा, ठीक है। अच्छा ये देखें, मैं ज़रा बेल्ट खोल लूँ। आपने अगर लेफ़्ट जाना है ना तो आपकी गाड़ी उस कॉर्नर में खड़ी होनी चाहिए, क्योंकि ऐसे जाके फिर आप ऐसे चले जाओ, ठीक है, लेफ़्ट।
जी
अगर आपने राइट जाना है तो आपकी गाड़ी इस कॉर्नर में खड़ी होनी चाहिए।
जी जी
ये याद रखें हमेशा, लेफ़्ट और राइट की पोजीशन आपको हमेशा याद रहनी चाहिए। अगर आप ये सही करोगे तो आपका आगे गाड़ी एकदम सही आएगी आपकी, पहली बात।
ठीक है। हाँ
दूसरी बात, राउंड अबाउट पे भी आप यही मेथड यूज़ करो राइट में जाने वाला, कि अगर आप राउंड अबाउट में जब इंटर होते हो, आपने देखा उसका राउंड अबाउट की लाइन जो है ना, राउंड अबाउट से पहले ऐसे लाइन होती है, कर्व लाइन होती है, वो इसीलिए ही दी जाती है कि आप राउंड अबाउट में इंटर होने से पहले आपकी डायरेक्शन क्लियर हो कि आपने आपका गाड़ी का फेस किस तरफ है, आपने जाना किस तरफ है, ठीक है, समझ आ गई अभी?
जी हाँ जी बिल्कुल। जी जी
तो आपने हमेशा याद रखना है, जब भी आपने राइट जाना है तो गाड़ी ऐसे खड़ी करनी है उस कॉर्नर में, ठीक है।
हाँ जी
तो जब आपने लेफ्ट जाना है तो गाड़ी इस कॉर्नर में खड़ी करनी है, ठीक है।
जी जी
कुछ लोग क्या करते हैं, ऐसे सीधी गाड़ी खड़ी कर देते हैं, पीछे के सारी ट्रैफिक जैम हो जाती है।
जी
अब जिस बंदे ने राइट जाना है भाई, उसका क्या कसूर है, आपने उसका भी रास्ता बंद किया हुआ है। अगर आप ये कॉर्नर में खड़ी करोगे गाड़ी तो पीछे जिसने राइट जाना है वो राइट में ना रास्ता स्टक नहीं होगा, वो राइट वाला राइट जाता रहेगा, ठीक है।
हाँ बिल्कुल।
सो आपने अभी याद रखना है कि लेफ्ट से जाना है तो इधर, राइट से जाना है तो उधर, ठीक है।
जी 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 इधर ठीक है।
चलें इंशाल्लाह देखते हैं अभी, चलें कॉर्नर में लेके जाएं, लेफ्ट जाना है हमको। अब आपने यहाँ पे रुक के तीनों मिरर्स देखने हैं, तीनों मिरर्स, ओके, क्लियर करना है रास्ता। फिर देखे आगे जाके ये आपको लाइन नजर आनी, इस कॉर्नर में बंद हो तो फिर कटिंग करनी है, ठीक है।
जी जी ठीक है।
चलो देखो, ओके, ये लाइन बंद हुई, अब घुमाओ ऐसे।
जी
अब जैसे आपका स्टीयरिंग वापस आएगा ना, उस हिसाब से आपने स्पीड देनी है, स्पीड दो, स्पीड दो, स्पीड दो, ऐसे। क्यों स्पीड देनी है? ताकि रास्ता स्टक ना हो, हम जल्दी अपने रोड में सीधा करें।
जी जी
फिर लेफ्ट जाओ आप, चलो शाबाश। और फिर वही बात है, आपने स्टीयरिंग को देखना नहीं है। जावेद भाई थोड़ा पीछे रुका करो यार, स्टॉप का साइन है आपका, आप अंदर जाके फिर देख रहे हो, तो अगर आपको अचानक रुकना पड़ जाए, आप तो आधी गाड़ी अभी अब बम्पर तो आपका अंदर आ गया था, तो ये गलत है, ठीक है, ये गलती की है आपने।
जी ठीक है।
आपको चाहिए कि लाइन से पहले पहले क्लियर करो कि यार मुझे जाना है या रुकना है।
जी
आप अंदर आके फिर देख रहे हो तो फायदा क्या आया फिर अंदर फिर रुकने का।
जी
राइट जाओ यहाँ से, दोबारा आपने याद रखनी है बात, ठीक है।
अगला राइट सर।
ये राइट है सर, फ्री राइट है हमारा। आपने नहीं देखा ये राइट?
जी देख।
जी याद रखा करें। चलें शाबाश। चालीस का रोड है, जल्दी चालीस को टच करें, जल्दी करें, जल्दी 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 जल्दी। ऐसे जो रोड की लिमिट है उसको जल्दी से टच करा करें उसके मुताबिक।
जी।
राइट जाएं यहाँ से, चलो शाबाश। यहाँ ब्रेक नहीं चाहिए, इसलिए आपने जल्दी जाना है इधर। जो आपका फ्री राइट है ना, वहां पे आपने जल्दी करनी होती है, बस उतनी स्पीड रखनी है कि आप कंट्रोल आपका इजी रहे। बस कंट्रोल को याद रखना है, कंट्रोल को।
जी जी।
तेज तेज तेज, ऐसे चालीस पे आ गए ना, बस आप होल्ड करो स्पीड को, छोड़ना भी नहीं, देना भी नहीं, लेफ्ट जाना है आपने। फिर यहाँ पोजीशन पे रुको, लेफ्ट की पोजीशन पे, जैसे मैंने कहा था। चलो दोनों शीशे देखो, रुको एक मिनट जावेद, रुको, जाना नहीं आपने।
जी ठीक है।
हाँ आपने जो हाथ है ना सामने देखना है, लेकिन हाथ जल्दी फारिग करने हैं आपने, फ्री करने हैं। आपके हाथ अभी भी लेट आ रहा है, ये हाथ का इधर कोई काम नहीं है, ये हाथ का काम यहाँ तक है बस, ठीक है।
सही है। ठीक है।
तो आप जब काटोगे तो ये हाथ यहाँ तक आए, जल्दी पीछे आए, और देखना सामने, ये हाथ को नहीं देखना, ठीक है।
ठीक है। सही है।
चलो फिर दोबारा देखूंगा मैं। फ्री है दोनों तरफ, शाबाश।
जी जी।
आगे जाके ओके, घुमाओ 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 घुमाओ, शाबाश। ठीक है ठीक है ठीक है, शाबाश। पता क्या, आपके ग्रिप का स्टाइल ही गलत है, इसीलिए ऐसा हो रहा है। मैं बताता हूँ आपको, एक मिनट, इधर जाके रुको। ये देखो, ये हाथ है ना, इसको ऐसे मत पकड़ो स्टीयरिंग को, स्टीयरिंग ऐसे रखो। ये ये अंगूठा है ना, ये अंगूठा ऊपर करो, नहीं ये ये हाँ ये, इससे क्या होगा, आपका हाथ जल्दी फारग होगा।
जी जी। ऐसे ठीक।
आपका जब अंगूठा बीच में ऐसे फंस जाता है तो आपको छोड़ने में टाइम लगता है फिर, ठीक है।
जी जी। ठीक है।
आपका अंगूठा अभी ऊपर आना चाहिए इसके, ठीक है, इसके अंदर नहीं, थम्स इसके अंदर नहीं आना चाहिए।
सही है। जी जी।
चलो दोबारा देखेंगे हम। देखो दोनों तरफ लेफ्ट जाना है आपको, हाँ चलो, और जरा जल्दी जाना, मैं आपका कंट्रोल देखना चाहता हूँ, ये बहुत जरूरी है।
लेफ्ट। जी जी।
चलो शाबाश, जल्दी ऐसे, ठीक है ठीक है। अब सही बताना, फर्क पड़ा?
जी जी।
शाबाश। थोड़ा इधर ले लो, कोई बात नहीं है, सारी गाड़ी रोड पे खड़ी है, मसला नहीं है। तो उम्मीद है आपको समझ आई होगी। अच्छा जी, आपको भी नए स्टूडेंट्स, आपको भी उम्मीद है पता चला होगा। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि ओवरटेक करो, आपका हाथ फ्री रहना चाहिए, ये याद रखें। ओवरटेक करो इसको, शोल्डर चेक करो, चलो वापस आओ। आपका हाथ फ्री रहना चाहिए, ये याद रखो आप, ठीक है। स्टीयरिंग के ऊपर आपका हाथ स्टक नहीं होना चाहिए। जब अगर आपका हाथ स्टक होगा तो आपकी गाड़ी कभी भी कंट्रोल सीधा नहीं आएगा आपका।
जी।
लेफ्ट जाओ दोबारा, थम्स आपके ऊपर होने चाहिए, ओके। अंगूठा ऊपर करो जावेद, ये अंगूठा ऊपर करो, अंगूठा बीच में नहीं फंसाओ।
जी जी। ठीक है।
चलो चलें आप दोबारा आखिरी बार देखते हैं, फिर वीडियो बंद करेंगे। दोनों शीशे देखे, ओके, शाबाश, वेरी गुड। चलो वापस सीधा, शाबाश। अभी इजी है ना, शाबाश, वेरी गुड।
जी जी।
चलें जी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा, समझ आई होगी, ठीक है। दुआ में याद रखें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर करें। ये वीडियो लंबी हो जाएगी लेकिन टॉपिक बहुत ज़रूरी था, ये ये नए स्टूडेंट के लिए बहुत ज़रूरी टॉपिक है, तो ज़रूर इस वीडियो को देखें और लाइक करें, सब्सक्राइब करें प्लीज़। अल्लाह हाफिज़।